कमलनात के बेटे नकुलनात ने मध्यपदेश में कॉंग्रिस की इजद बचाई नरेंद्र मोदी की सुनामी के आगे जोतरा दिति सिंथिया कांदिलाल भूरिया था दिगविजेंस हैं जैसी दिगज हस्तियां चुनाव मैदान में निपड गई है ऐसे में कमलनात की पुर्णिया एक काम आई है जिहां चिंद्वाडा में जहां उनके बेटे नकुलनात ने लोगसबा की सीड जीत कर कॉंग्रिस की मध्यपदेश में इजद रख ली है वरना पूरी तरह से कॉंग्रिस का सूपड़ा साफ हो गया है सबसे बड़ी बात तो ये है कि कमलनात भी विधान सभा का चुनाव जीत गए और उनके बेटे नकुलनात जोकी राजनीती में बिलकुल नहीं है वे अब कमलनात की जगध संसद में कॉंग्रिस की तरफ से प्रतिनित्व करेंगे सवाल इस बात का भी है कि चिंदवाडा में आखिर कमलनात ने ऐसा क्या जादू किया कि वे हमेशा जीतते ही रहे और अब मोदी की सुनामी में उनका बेटा भी चुनाव नहीं हारा इसकी सबसे बड़ी वज़े ये बताई जा रहे है कि कमलनात चिंदवाडा की जनता से सीधे सीधे जुड़े हुए है वे उनके दुख दर्द को समझते हुए उनकी समस्याओं को हल करने के लिए हमेशा तयार रहते हैं वे जब सांसत थे तब भी वे अपना पैसा खर्च करके जनता की समस्याओं को हल करते थे यही वज़े रही है कि कमलनात वहाँ पर बेहद लोग प्रिये रहे हैं वर इसी लोग प्रियेता का लाफ अब उनके बेटे नकुलनात को मिला है